नमस्कार Sanskrit के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magnet brains hindi medium पर। मैं पंकज तिवारी। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द इसका अगला पार्ट लेकर के आऊंगा, जिसमें आपके रहेंगे shabdaarth व्याख्या सहित कुछ संधियों के ऐसे टॉपिक जो परीक्षा से संबंधित रहेंगे, बहुत ही उपयोगी। तो आप लोग अपनी पुस्तक अपने सामने रखिएगा और हमारे साथ बने रहिएगा। देखिए स्क्रीन पर लिखा हुआ है कक्षा नौवीं Sanskrit bihar board नीति पद्यानि अष्टमः पाठः अनुवाद भाग चार। तीन भागों में हमने पाठ का एक्सप्लेनेशन अच्छे से कर लिया है, part one, part two, part three में दो दो तीन तीन श्लोक करके हम लोगों ने अच्छे से, बहुत अच्छे से इसका अध्ययन किया है। अब सवाल ये उठता है कि इससे बनने वाले प्रश्न हमारे अभ्यास कार्य में कैसे कैसे मिलेंगे। तो मैं पहले आपको इसके शब्दार्थों पर चर्चा करूंगा जो आपके पाठ में दिए होते हैं। उसमें जो पाठ की व्याख्या होती है उस पर भी चर्चा करेंगे, उससे बनने वाली कुछ संधियां भी हैं उन पर भी चर्चा करूंगा। तो ध्यान से आप लोग पढ़िएगा। देखिए सबसे पहले ये हमारे shabdaarth रहेंगे, इन्हीं शब्दार्थों पर चर्चा होगी। देखिए ध्यान रखें, तो shabdaarth का मतलब क्या होता है पहले तो मैं आपको ये बता दूं। shabdaarth, शब्द का अर्थ, अर्थात कोई भी शब्द है, जैसे फॉर एग्जाम्पल बात करते हैं, चाहे हिंदी की बात करें तो हिंदी में भी shabdaarth होते हैं, लेकिन हिंदी के शब्द भी हिंदी में होते हैं और अर्थ भी हिंदी में ही होता है। लेकिन Sanskrit में ऐसा नहीं है, इसके शब्द होंगे Sanskrit में, अर्थ होगा हिंदी में। यह सबसे पहली बात ध्यान रखना है। तो यहां पर दिया हुआ है देखिए अज्ञा, क्या दिया हुआ है? अज्ञा। अज्ञा का मतलब होता है मूर्ख। अज्ञा का देखिए आ उपसर्ग लगा हुआ है इसमें और ज्ञा धातु लगी हुई है जो ज्ञान के अर्थ में होती है, ज्ञा ज्ञाने, ज्ञा ज्ञाने धातु होती है, ध्यान रखिएगा। तो ज्ञान के अर्थ में, अर्थात जिसको कोई ज्ञान ना हो उसे कहते हैं हम अज्ञा। ठीक, तो उसे हम क्या कह सकते हैं? मूर्ख ही कह सकते हैं। हिंदी में उसकी बात करें हम तो उसे कहेंगे हम मूर्ख। मूर्ख जिसे किसी भी प्रकार का ज्ञान नहीं होता उसे अज्ञा कहते हैं। फिर लिखा हुआ है ज्ञान लब्धुर विदग्धम, ज्ञान लब्धुर विदग्धम, तो दुष्ट पंडित। ज्ञान लब्धुर विदग्धम का मतलब होता है दुष्ट पंडित, अर्थात ऐसा ज्ञानी जिसे थोड़ा सा ज्ञान हो गया है। पंडित का मतलब यहां ब्राह्मण से नहीं है, एक बात ध्यान रखिएगा, पंडित से मतलब यहां ब्राह्मण से नहीं है। कई लोग जानते हैं, बोले कि ब्राह्मण ही पंडित होता है, ऐसा नहीं है। पंडित का मतलब होता है ज्ञान से, जिसके पास ज्ञान होता है वही पंडित होता है। ठीक, तो यहां पर जो उन्होंने बताया है दुष्ट पंडित की बात की है, ज्ञान लव दुर विदग्धम, अर्थात ज्ञान तो हुआ लेकिन अधूरा ज्ञान जिसे प्राप्त हो गया ऐसा पंडित वही कहलाएगा ज्ञान लब्धुर विदग्धम। ठीक, ज्ञान लव दुर विदग्धम अर्थात जिसे थोड़ा सा अल्प ज्ञान हो जाए ऐसा दुष्ट पंडित। समझ में आया? अब इसमें बात करते हैं ज्ञान लब्धुर विदग्धम में, तो यहां पर विसर्ग संधि का योग भी बनता है। क्या बनता है? विसर्ग संधि, ज्ञान लव दुर ज्ञान लब्धुः प्लस विदग्धम, विदग्धम, विदग्धम ये दिया हुआ है, ज्ञान लब्धुर विदग्धम, ठीक है ना। तो यहां विसर्ग के स्थान पर हमारा रा हो जाता है और ये रा हमारा यहां पर ऐसे हो जाएगा, ऊर्ध्वगमन हो जाएगा, तो इसलिए यहां बनेगा हमारा ज्ञान लब्धुर विदग्धम। समझ में आया ना? तो दुष्ट पंडित की, अल्प ज्ञानी की बात की जा रही है यहां पर। फिर दिया हुआ है रज्यति, रज्यति, रज्यति या रंजयति जिसे कहते हैं हम प्रसन्न करता है, रंजयति या रज्यति जिसे हम कहते हैं प्रसन्न करता है, ठीक है ना। बात करना, किसी को मनाना या किसी को समझाना, किसी को प्रसन्न करना, वही रंजयति कहलाता है, ध्यान रख लेना। तो यहां पर आपने श्लोक में सुना होगा कि ब्रह्मा न रंजयति, जिसे ब्रह्मा भी नहीं समझा सकता, जिसे ब्रह्मा भी प्रसन्न नहीं कर सकता, ऐसा ज्ञान लब्धुर्विदग्धम, ठीक है। तो अब इसके बाद दिया हुआ है मर्तलोके। मर्तलोके का मतलब होता है इस मनुष्य लोक में, जहां पर मनुष्यों का जीवन निर्वहन होता है, चलता है, मनुष्य जन्म लेता है, मरता है, वही होता है मर्तलोक, ठीक। उसे कहते हैं मनुष्य लोक में, उसे क्या कहते हैं? मनुष्य लोक में। फिर इसके बाद अगला शब्द दिया हुआ है मृगाह। मृगाह, यहां पर देखिए एक साधारण बात करें हम मृग की, किसकी बात करें? मृग की। तो मृग भी लिख सकते थे, लेकिन मृगाह मतलब उन्होंने पशुगण बताया। बहुवचनांत पद लगा है प्रथमा का, प्रथमा का क्या लगा हुआ है? बहुवचनांत पद लगा है। जैसे रामः रामौ रामाः, वैसे मृगः मृगौ मृगाः, ऐसे बनेगा। तो ये प्रथमा विभक्ति का बहुवचन पद लगा हुआ है और इसका मतलब है पशुगण। कई बार तो बात करें हम कि मृग की, तो मृग हम हिरण को भी बोलते हैं। मृग हम किसको बोलते हैं? हिरण को भी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा। तो ये जो मृग है ये इसके दो अर्थ होते हैं, एक तो पशु भी होता है और एक मृग भी होता है, ध्यान रख लेना। मृग माने हिरण, और हिरण भी होगा, और अगर बेसिक कॉमन अर्थ देखा जाए तो हिरण भी हमारा क्या है, एक पशु है, तो कॉमन उसका अर्थ होगा पशु। तो यहां कहा उन्होंने कि मृगाह पशुगण। जाड्यम, जाड्यम का मतलब होता है अज्ञान को, जाड्यम जड़ता, मूर्खता, ठीक। जाड्यम का मतलब अज्ञानता, जो जिसमें अज्ञानता होती है वही जड़ता, वही मूर्खता कहलाती है। तो इसके बाद उन्होंने कहा दिशति माने बढ़ाती है, दिशति का मतलब बढ़ाती है, बढ़ाना या दिशति, दिशति दिशता दिशंति, ऐसे रूप चलेंगे इसके। इसके बाद आगे देखेंगे अपाकरोति, पापम अपाकरोति, पाप अपाकरोति, पापम अपाकरोति, ऐसे शब्द पूरा दिया हुआ था, उसमें से अपाकरोति निकल चुका है। अपाकरोति का मतलब होता है दूर करता है, दूर करती है या दूर करता है। अपाकरोति अर्थात हमारे पापों को क्या करती है, दूर करती है। अब दिक्षु, दिक्षु माने दिशाओं, दिक्षु का मतलब क्या होता है, दिशाओं में। दिक्ष, दिक्ष का मतलब दिशा और दिक्षु लिखा हुआ है तो दिक्षु मतलब दिशाओं में सप्तमी विभक्ति लगी हुई है और सप्तमी विभक्ति दिश, दिश प्लस सु तो दिक्षु, ध्यान रख लेना। तो कहाँ का बहुवचनांत पद है सप्तमी का, तो दिशाओं में। तनोति विस्तार करना, फैलाना, तन धातु, तन विस्तारे धातु है, तनोति तनुतः तनुन्ति, ठीक ऐसे बनेगा। तो तनोति जो हमारा है ये विस्तार करने के अर्थ में तन धातु है, तन विस्तारे तो फैलाने के अर्थ में है। खलु, खलु का मतलब होता है निश्चय, खलु का मतलब निश्चय भी होता है, खलु का मतलब दुष्ट भी होता है, ध्यान रखिएगा दोनों अर्थ। लेकिन यहां पर जो अर्थ होगा निश्चय, निश्चय ही का अर्थ निकलेगा, निश्चित बात करना, खलु बात करना। नीचई, नीचई का मतलब नीच लोगों के द्वारा, या हम ऐसा कह सकते हैं ये तृतीया का बहुवचन है इसीलिए यहाँ के द्वारा आया है। क्या आया है, द्वारा, नीच लोगों द्वारा, अर्थात अधम निम्न कोटि के लोगों के द्वारा। फिर लिखा हुआ है विघ्न विहिता, क्या लिखा है बेटा, विघ्न विहिता मतलब विघ्नों से आहत। विघ्न विहिता का मतलब विघ्नों से आहत, अर्थात हम कष्टों से, विघ्नों से, जितने भी कष्ट आ जाए, कोई भी परेशानी आ जाए, उनसे टकराना, विघ्नों से आहत, विघ्न विहिता। प्रतिहन्यमानाः, क्या लिखा है, प्रतिहन्यमानाः मतलब पीड़ित होते हुए भी, मतलब कि एक से एक परेशानियां जीवन में आती हैं, उनसे हम लड़ते हुए, झगड़ते हुए चलते हैं, बढ़ते हैं। कई लोग पुरुष कई ऐसे होते हैं जो रुक जाते हैं, कई ऐसे होते हैं जो चल जाते हैं, कई ऐसे होते हैं जो परेशानियों को देख करके अपने कार्य को प्रारंभ भी नहीं करते हैं। उन्हीं की यहाँ पर बात है प्रतिहन्यमान। नीति निपुण, नीति निपुण मतलब नीति में कुशल, नीति निपुण, नीति कुशल, नीतिवान, जानकार, जिसमें उनको ये लगता है कि अब क्या है, नीतिवान हो जाना, वही नीति निपुण। फिर लिखा हुआ है इसके बाद क्षमा विशतु, क्षमा विशतु, क्षमा विशतु का मतलब होता है आए, शम आविशतु, आए हुए, सामने आए हुए, क्षमा विशतु। योगांतरे, योगांतरे का मतलब बहुत दिनों के बाद, योगांतरे का मतलब बहुत, युगांतरे, युगों युगों के बाद की बात कर रहे हैं, युगा युगांतरे, ये बहुत दिनों के बाद भी अगर कोई बात होती है। निपतति, क्या लिखा? निपतति मतलब आक्रमण करता है, निपतति गिरता है, उठता है, चलता है, आक्रमण करता है। कपोलम, कपोलम का मतलब होता है क्या? गाल। कपोल, कपोल का मतलब क्या होता है? गाल होता है। और सत्वताम, सत्वताम का मतलब होता है बलवानों का। सत्वताम का मतलब क्या? बलवानों का। गुर्वी, गुर्वी का मतलब होता है बड़ी या बढ़ना या बड़ा। गुर्वी, गुर्वी। क्षयणी क्रमेणो, क्षयणी क्या है? क्षयणी। क्षयणी का मतलब होता है क्षीण होने वाली या कम होने वाली या घटने वाली या धीरे धीरे अल्प मात्रा में कम होने वाली, क्षयणी क्रमेणो। लघ्वी, लघ्वी मतलब छोटी, क्षयणी माने कम होने वाली और लघ्वी, लघ्वी पूरा, धीरे धीरे, लघु छोटी, छोटी होने वाली। सत्वताम बलवानों का, ये द्वितीय विभक्ति लगी हुई है, ध्यान रख लेना। युगांतरे मतलब इसमें लगा हुआ है हमारा सप्तमी का एक वचन। इसके बाद अगला शब्द दिया हुआ है पुरा। अगला शब्द क्या दिया है बेटा? पुरा। पुरा का मतलब होता है पहले। जैसे प्राचीन की बात कर दें, चलो इसका अर्थ आपने देखो पुरा, पुरातन काल की बात करें या प्राचीन काल की बात है, तो पुरा का मतलब पहले, तो प्राचीन जो हमारे बहुत पहले हुआ है वो भी तो पहले ही हुआ है। प्राचीन जो बहुत पुराना हो गया है वो पुरा, पुराना। अभ्युदय, अभ्युदय के मतलब उन्नति काल में, सप्तमी का एक वचन लगा हुआ है और उन्नति काल में क्या हो गया? उन्नति काल में, अर्थात हमारी उन्नति होना या बढ़ने की बात कर रहे हैं। युधि, युधि माने होता है युद्ध में, युधि सप्तमी के एक वचन में बनता है और युधि का मतलब होता है युद्ध में। स्थिर, युधिष्ठिर नाम सुना होगा आपने, युधिष्ठिर हमारे महाभारत में है, तो महाधर्मराज युधिष्ठिर की बात कर रहा हूं। तो युद्ध में स्थिर रहने वाला, उनका अर्थ होगा युद्ध में स्थिर रहने वाला, अर्थात युधिष्ठिर, बहुव्रीहि समास भी होगा इसमें, ठीक है। फिर इसके बाद दिया हुआ है व्यसनम। व्यसनम, व्यसनम का मतलब होता है आसक्ति या लगाव, व्यसन कार्य में लग जाना, किसी चीज का लगाव हो जाना, किसी की लत लग जाना, व्यसन में डूब जाना, वही कहलाता है हमारा क्या? व्यसन, आसक्ति, लगाव। श्रुतौ, श्रुतौ का मतलब होता है शास्त्र में, श्रुतौ का मतलब होता है क्या? शास्त्र में, अर्थात शास्त्रों में जैसे सुनने की क्षमता सबसे ज्यादा शास्त्रों में होती है, ठीक। फिर इसके बाद न्याय, न्याय सही या उचित की बात कर रहे हैं। न्याय, न्यायपूर्वक, उचित पूर्वक, सही जो दिया जाए वही न्याय कहलाता है, वही न्याय कहलाता है, ठीक है ना। आगे देखेंगे उसी क्रम में आगे हमारा है, अब रहेगी शब्द और शब्द की व्याख्या।
अभी तक थे शब्द और उसका अर्थ हिंदी में, अब रहेगी Sanskrit का शब्द रहेगा, Sanskrit की ही क्या रहेगी, व्याख्या रहेगी। तो दोनों में अंतर क्या है, shabdaarth में और शब्द की व्याख्या में अंतर क्या है? बात करें हम तो shabdaarth में एक हिंदी होता है, एक Sanskrit होता है, लेकिन जो व्याख्या होती है, व्याख्या Sanskrit का जो शब्द होगा उसका एक विस्तार, थोड़ा सा बड़ा रूप होगा, सरल रूप होगा, सरलीकरण होगा, स्पष्ट रूप से वो समझ में आ सके ऐसा शब्द रखा जाता है, उसे हम कहते हैं क्या, Sanskrit व्याख्या। उसे क्या कहते हैं हम, Sanskrit की व्याख्या। मतलब एक शब्द का दूसरा पर्याय या समानार्थी के रूप में बतला दिया जाए, वो हमारा व्याख्या के रूप में होता है। जैसे बात करें अज्ञा, अज्ञा का मतलब होता है, जैसे अज्ञा समझ में नहीं आया तो फिर क्या है, तो ज्ञानहीन शब्द आ गया है इसमें, थोड़ा बड़ा जरूर हो गया है लेकिन ज्ञानहीन का मतलब ज्ञान नहीं है, तो ज्ञानहीन शब्द आ गया है, तो ये समझ में आ गया है कि ये ज्ञानहीन का मतलब क्या होता है। अज्ञा का मतलब ज्ञानहीन। फिर इसके बाद दिया ज्ञान लव दुर्विदग्धम विदग्धम अल्पेन ज्ञानेन अहंकार पूर्णम। अल्पेन का मतलब अल्प ज्ञान से, अल्प ज्ञान के द्वारा जिसे अहंकार हो जाए, अल्प ज्ञान से जो अहंकार में डूब जाए, जिसको थोड़ा सा भी ज्ञान हो जाए और वो अपने आप को कहने लगे कि मैं सर्वज्ञ हूं, मैं सब कुछ हूं, मैं ही ब्रह्मा हूं, मैं ही विष्णु हूं, फिर अपने के सामने दूसरे को कोई कुछ समझे ही ना, ऐसे अल्पज्ञानी को अल्प क्या कहते हैं, अल, ए, अल्प, देखिए पहले क्या कहते हैं, ज्ञान लब्धुर्विदग्धम। अल्पेन, अल्पेन में तृतीय विभक्ति, ज्ञानेन तृतीय विभक्ति, अहंकार पूर्ण में प्रथमा विभक्ति लगी हुई है। ठीक है ना बेटा। अल्पेन जैसे रामेण बनता है, जैसे फलेन बनता है, वैसे ही बनेगा हमारा अल्पेन, वैसे ही बनेगा ज्ञानेन। फिर इसके बाद दिया हुआ है रंजयति। रंजयति का मतलब आलाह दत्यति, आलाह आह्लादयति, अर्थात प्रसन्नचित होना, आह्लादित हो जाना, प्रसन्न होना हो जाना, खुशी हो जाना, अंदर का भाव एकदम आह्लादित पूर्ण हो जाना, उसे हम कहते हैं क्या, रंजयति। फिर उन्होंने कहा मर्त लोके। मर्त लोके का मतलब मनुष्य लोके, जहां पर मनुष्यों का निवास होता है वैसे हम मर्त लोक कहते हैं, उसे हम मनुष्य लोक भी कहते हैं। मृगाह दिया हुआ है, क्या दिया है, मृगाह। मृगाह का मतलब होता है पशुवाह, पशुओं की बात कर रहे हैं, मृगाह पशुवाह। यहां पर बहुवचन, बहुवचन रूप लगा हुआ है मृग का, वे तृतीय वो प्रथमा का बहुवचन, यहाँ भी प्रथमा का बहुवचन ही है, लेकिन बस अंतर इतना है कि इसमें उकारांत लगे हुए हैं और इसमें अकारांत लगा हुआ है। ठीक है ना। कैसे, ये राम के समान चला हुआ है, ये हमारा गुरु के समान चला हुआ है, ध्यान रखना इस बात का। अब इसमें सप्तमी का एक वचन लगा हुआ है, मर्तलोके में सप्तमी, जैसे रामे वैसे मनुष्य लोके, तो यहाँ सप्तमी का बहुवचन एक, एक वचन, सप्तमी का एक वचन, यहाँ प्रथमा का बहुवचन, यहाँ प्रथमा का बहुवचन। जैसे मृगाह, जैसे ये लिख दिया हमने मृगाह मृगौ, मृगा। यहां लिख देंगे हम पशु पशु पशु, पशुवा, ऐसे बनेगा। गुरु गुरुम गुरुणा गुरुवे, गुरु गुरुम गुरुणा गुरुवे, गुरु पशु, ठीक है ना, ऐसे बन जाएगा। ध्यान रखना इस बात का। तो पशु पशु पशुवः, मृगः मृगौ मृगाः, प्रथमा का ये रव, ये अकारांत है, कैसा है ये? अकारांत है, और ये उकारांत, उकारांत, ठीक है। इस प्रकार से हमारा ये रहेगा। आगे देखेंगे, अगला शब्द दिया हुआ है हमारा जाड्यम। जाड्यम नपुंसकलिंग का शब्द है। मूर्खताम द्वितीय विभक्ति, वो भी हमारा नपुंसकलिंग द्वितीय विभक्ति बनी हुई है। जाड्यम, जाड्ये, जाड्यानी, ऐसे रूप बनेगा। ये मूर्खताम बना हुआ है, मूर्खताम जैसे मूर्खा, मूर्ख, मूर्खताम द्वितीय। फिर इसके बाद दिशति, फिर लिखा है प्रायच्छति, दिशति प्रायच्छति, यच्छति दिशति, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप बना हुआ है। इसके बाद दिया हुआ है अपाकरोति। अपाकरोति में लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप लगा है, यहाँ दूरी करोति आ जाएगा, दूर करना, दूर करने की बात है। अपाकरोति। दिक्षु सप्तमी का बहुवचन, दिशासु ये भी सप्तमी का बहुवचन होगा, और कहाँ दिशाओं में, सभी दिशाओं की बात कर रहे हैं। फिर लिखा हुआ है तनोति। तनोति का मतलब होता है विस्तारयति, तनोति का मतलब विस्तारयति या विस्तार करता है। ये भी लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन, विस्तारयति भी लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप हो जाएगा। खलु माने निश्चय, निश्चयेन, इसमें तृतीया विभक्ति का एक वचन लगा है निश्चयेन। निश्चयी में तृतीया का बहुवचन और अधमयी में भी तृतीया का बहुवचन लगा है। नीचे का मतलब नीच और अधम का मतलब भी नीचे ही होता है, नीचों के द्वारा। फिर इसके बाद विघ्न विहिता, विघ्नों का आहत होना, विपत्तियां आना, तो विघ्न ही प्रतिहताः अर्थात अनेक प्रकार की विपत्तियों के द्वारा ठोकर दिया जाना विघ्न विहिता। प्रतिहन्यमानाः क्षमाक्रांताः, प्रथमा का बहुवचन और प्रथमा का बहुवचन, क्षमाक्रांताः प्रतिहन्यमानाः। नीति निपुणः नीतिज्ञः, नीति निपुणः और नीतिज्ञः, प्रथमा का एक वचन और प्रथमा का एक वचन। नीतिज्ञः नीतिवान, नीति का जानकार, नीति, नीति निपुणः नीति में निपुण। आगे देखेंगे समाविशतु, आए हुए, शामे आगच्छतु, आए हुए, समाविशतु, आए हुए, युगांतरे, बहुत दिनों के बाद, पुराना, अन्य अन्यस्मिन काले, बहुत समय के बाद, अन्यस्मिन काले, सप्तमी का एक वचन, सप्तमी का एक वचन। निपतति, निपतति माने आक्रामति, आक्राम्यति अर्थात आक्रमण करना। कपोलम और गंड, गंड स्थलम, कपोलम गंड स्थलम, गाल को बोलते हैं, गंड स्थल भी बोलते हैं, कपोलम भी बोलते हैं। फिर सत्वताम माने बलशाली नाम, सत्वताम का मतलब क्या हो गया है? बलशाली नाम। गुर्वी, गुर्वी का मतलब बृहति, महति। क्षैणी क्रमेण, क्षैणी का मतलब क्षीण, क्षीयमाणा, क्षीयमाणा। लघ्वी, लघ्वी का मतलब होता है सूक्ष्म या अल्पकाया, सूक्ष्म या अल्पकाया, लघ्वी पुरा। ठीक है, आगे देखें बेटा, आगे देखेंगे, उसी क्रम में चलेंगे। सत्वताम और बल शक्ति नाम। पुरा हमारे पूर्वम, पुरा का मतलब पहले, पूर्वम का मतलब भी पहले। अभ्युदय का मतलब संपत्ति, अभ्युदय का मतलब संपत्ति। युधि, युधि का मतलब समरे, युद्ध भूमि। व्यसनम, व्यसनम माने आसक्ति, व्यसनम का मतलब आसक्ति। और श्रुतौ, श्रुतौ का मतलब होता है शास्त्री, शास्त्र में, शास्त्रों में। न्याय्य माने न्याय संगत उचित, न्याय्य मतलब न्याय संगत या उचित, उचित या ऐसी बात, सही बात जिसे बोलते हैं। हाँ, अब इसके बाद ये हमारी shabdaarth और हमारे shabdaarth की व्याख्या, शब्दों की व्याख्या, Sanskrit व्याख्या, ये दोनों को हम लोगों ने देखा अच्छे से, आपकी पुस्तक में भी है, ध्यान रख लेना। बस थोड़ी सी मैंने उन पर चर्चा की है, आराम से उसको पढ़ाया है, जिससे कि आप उनको एक एक शब्द को, अर्थ को अच्छे से समझ सकें। ठीक, फिर इसके बाद संधि विच्छेद दी हुई है, संधि के विच्छेदों को हम देखेंगे। सबसे पहला शब्द होगा सर्वेपि। अपनी पुस्तक भी आप लोग अपनी सामने रखें। सर्वे प्लस अपि, क्या दिया है? सर्वे प्लस अपि दिया हुआ है। अब इसमें हमारा जो सूत्र लगेगा वो लगेगा हमारा एंगः पदांतः दति, एंगा, एंगा पदांताद दति, पदांताद दति, एंगा पदांताद दति मतलब पूर्व रूप संधि। कौन सी संधि होगी बेटा? पूर्व रूप, पूर्व रूप संधि, पूर्व रूप संधि होगी। और पूर्व रूप संधि कहता है कि अगर पहले पद में, पहले पद में ए या ओ दो में से कोई आ जाए, उसके बाद छोटा आ आ जाए, तो आ को हम अवग्रह के रूप में परिवर्तित कर देते हैं, अर्थात पूर्व रूप में, पहले के रूप में परिवर्तन कर देते हैं। जैसे देखो इसमें सर्वे में ए आ गया ना, सर्वे में बे में ए आ गया, तो ये आ आएगा हमारा, ये आ हमारा ऐसे हो जाएगा अवग्रह के रूप में, और ये पी जुड़ जाएगा ऐसे, शब्द बनेगा हमारा सर्वेपी। तो इसमें संधि कौन सी हो जाएगी बेटा? सर्वेपी में हमारी पूर्व रूप संधि हो जाएगी, सर्वे धन अपि हो जाएगा। ये आप लोग अच्छे से नोट डाउन करते जाइएगा, ध्यान रखें। आगे हमारा अगला शब्द रहेगा, जो अगला शब्द रहेगा सुखम प्लस आराध्य। सुखम प्लस आराध्य, सुखम प्लस आराध्य दिया हुआ है। देखें इसमें कुछ नहीं है, ये हमारा व्यंजन संधि का नियम लगेगा इसमें, और माँ वाला माँ का नियम लगेगा, और आ हमारा इसमें सीधे सीधे जुड़ जाएगा, तो ये बनेगा हमारा सुखमा। क्या बनेगा? सुखमा राध्या, सुखमा राध्या बन जाएगा, सुखमा राध्या। ध्यान रख लेना इस बात को, सुख मा राध्या ऐसे बन जाएगा। इसमें हमारी संधि होगी हल संधि। कौन सी संधि होगी? हल संधि। हल संधि समझ में आ गई होगी आपको, जिसे हम क्या कहते हैं, व्यंजन संधि भी कहते हैं। हल संधि को व्यंजन संधि भी कहते हैं, ध्यान रखना। ठीक है बेटा, चलें आगे देखें। अगला शब्द है मृगाह प्लस चरंती। क्या दिया हुआ है? मृगाह, मृगाह प्लस चरंती दिया हुआ है। तो अब यहां पर सूत्र लगेगा सबसे पहले विसर्जनीय सह। कौन सा? विसर्जनीय शाह, विसर्जनीय सह हो गया। विसर्जनीय सह से विसर्ग के स्थान पर होगा हमारा शाह, शाह, फिर इसके बाद चरंती दिया हुआ है, चरंती। फिर इसके बाद अब यहां लगेगा हमारा इश्चुत संधि, स्तोह इश्चुना, स्तोह इश्चुना इश्चु, स्तोह इश्चुना इश्चु सूत्र से हमारा क्या हो जाएगा, इस सा के स्थान पर चा हो जाएगा। देखो इस सा के स्थान पर ये सा ता वर्ग के स्थान पर चा वर्ग होता है, तो यहाँ सा है तो सा के स्थान पर बेटा क्या हो जाएगा हमारा, मृगा श, ये श हो जाएगा और चरंती हमारा ज्यों का त्यों हो जाएगा, चरंती हो जाएगा, ठीक। फिर इसके बाद अब इसको मिलाएंगे तो ये बनेगा हमारा शब्द क्या, मृगाश्च, ऐसे सा हमारा ऐसे भी लिख सकते हो आप, ऐसे भी लिख सकते हो, चरंती, मृगाश्चरंती लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। अगर ऐसे नहीं लिखना है तो आप ऐसे लिखें, ऐसे मृगाश्चरंती, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है, आप कैसे भी लिख सकते हो। तो इसमें संधि हमारी कौन सी हो जाएगी, विसर्ग संधि। विसर्ग संधि मूल रूप से होगी और विसर्ग के साथ यहाँ पर हुई है श्च्युत, जिसे हम हल संधि के अंतर्गत मानते हैं इसको। ये व्यंजन संधि के अंतर्गत होती है हमारी कौन सी, श्च्युत संधि, ठीक है बेटा। आगे देखेंगे, उसके बाद अगली संधि हमारी होगी। जो अगली संधि है वो लिखी हुई है मानोन्नति, मान प्लस उन्नति, मान प्लस उन्नति, मान प्लस उन्नतिम हो गया ना, मान प्लस उन्नतिम। तो इसका आ और इसका उ दोनों मिलेंगे, उ बन जाएगा। लेकिन ये किस नियम के तहत बना, तो ये गुण संधि के नियम के तहत बना। किस संधि बेटा, गुण संधि के तहत, गुण संधि के नियम के तहत बना। और गुण संधि में सूत्र कौन सा होगा, आद गुण, आद गुण। ये क्या कहता है गुण संधि, पहले पद में छोटा आ या बड़ा आ हो, उसके बाद ई या बड़ी ई हो तो ए बन जाता है। क्या बनता है, ए। फिर इसके बाद छोटा आ या बड़ा आ के बाद अगर छोटा ऊ या बड़ा ऊ दो में से कोई भी आता है तो ओ बन जाता है। क्या बन जाता है, ओ। तो ये उन्होंने गुण संधि का नियम बताया है। आ के बाद ऊ आया है, देखो आ के बाद ऊ आ गया है, आ गया है तो ओ बन गया, आ के बाद ऊ आने पर ओ बन गया है, तो ये बन जाएगा हमारा मानो, मान, मान में से आ निकल गया तो आधा हो गया हमारा ना, फिर इसके बाद ओ आ गया हमारा ये ओ प्लस, देखिए ऊ निकल चुका है, आधा ना आधा ना और तिम आ गया है ये नतिम, मान उन्नतिम। देखें इसको जोड़ोगे आप तो मानो क्या हो जाएगा, मानो नतिम, मानो नतिम बनेगा कि नहीं बनेगा, मानोन्नतिम हो गया मानोन्नतिम। अब यहां पर संधि की बात करें तो इसमें संधि कौन सी होगी हमारी, गुण संधि होगी, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए आगे देखते हैं। फिर इसके बाद अगला जो हमारा शब्द है वो दिया हुआ है यथा प्लस इष्टम। क्या दिया हुआ है, यथा प्लस इष्टम, यथा प्लस इष्टम दिया हुआ है बेटा, तो इसमें से बड़ा आ निकाल लिया यथा का और इष्टम का ई ले लिया। ठीक, आ के बाद ई आ रहा है तो इसमें भी अब हमारी गुण संधि ही होगी। इसमें भी कौन सी संधि होगी? गुण संधि। ऊपर लिखी हुई है गुण संधि और सूत्र भी लिखा है आद गुण। आ के बाद ई आने पर देखो ये है बड़ा आ के बाद यहाँ ई आ गया है तो क्या बन जाएगा? ए बन जाएगा। आ के बाद ई आने पर ए बनता है, क्या बनता है? ए बनता है। अब कैसे देखिए, यथा में से बड़ा आ निकल चुका है तो था हमारा आधा हो गया, ए हमारा बीच में आ जाएगा। ए हमारा कहाँ आ जाएगा? बीच में आ जाएगा। क्यों? क्योंकि दोनों वर्ण मिलकर के एक वर्ण को बना रहे हैं। फिर इसके बाद इष्टम में से ई निकल गया है तो आधा शा टा और मा आ गया इष्टम। ठीक, अब यहाँ ए की मात्रा था में लग जाएगी। ठीक, ए की मात्रा था में लगेगी तो ऐसे यथे, यथे आधा शा और टम बन गया यथेष्टम बन गया ना। तो इसमें भी हमारी कौन सी संधि हो जाएगी बेटा? गुण संधि हो जाएगी। ध्यान रखना इस बात को, इसमें हमारी कौन सी संधि होगी? गुण संधि हो जाएगी। आगे देखेंगे, आगे हमारा क्या होगा? अगला शब्द हमारा दिया हुआ है प्रारब्धम उत्तम जना। प्रारब्धम प्लस उत्तम जना, तो प्रारब्धम उत्तम जना, प्रारब्धम, प्रारब्धम प्लस उत्तम जना, प्रारब्धम प्लस उत्तम जना दिया। इसमें कोई नहीं, इसमें आप व्यंजन संधि लगा सकते हैं, आप Sanskrit के आधार पर हल संधि है। ठीक, व्यंजन संधि इसे हम कहते जरूर है, लेकिन Sanskrit में इसे हम हल संधि कहते हैं। तो उ आएगा सीधा सीधा इसमें जुड़ेगा और क्या बनेगा? प्रारब्ध मु तम जना, जना हो गया प्रारब्धमुत्तम जनाः बना कि नहीं बना? तो इसमें हमारी कौन सी संधि हो जाएगी? इसमें हमारी हल संधि हो जाएगी। ठीक, आगे हम देखेंगे, अगला हमारा होगा शिशु प्लस रप अपि, शिशुरपि, शिशु, शिशु प्लस अपि दिया हुआ है। अब इसमें सूत्र लगेगा सबसे पहले विसर्जनीय से सह, क्या लगेगा? विसर्जनीय शाह, विसर्जनीय से सह से हमारा सूत्र लग जाएगा, तो इसमें विसर्ग के स्थान पर क्या हो जाएगा? शाह हो जाएगा। विसर्ग के स्थान पर शाह हो गया और अपि का अपि ज्यों कहते हैं। सा के स्थान पर होगा हमारा सस जुसो रू। क्या होगा? सस जुसो रू, सस जुसो रू हो गया। तो सस जुसो रू का हमारा यहाँ रू हो जाएगा और शब्द बन जाएगा हमारा क्या? शिशु रू प्लस अपि हो गया। फिर यहाँ पर उपदेशे अजनुनासिक इत, उपदेशे जनुनासिक इत, पूरा उप, उपदेश अजनुनासिक इत, तो यहाँ उ निकल जाएगा तो हमारा बचेगा यहाँ पर क्या? रा में से उ निकल गया तो रा बचेगा। अब आ गया अपि, अपि का आ इसमें सीधे सीधे जुड़ जाएगा और शब्द बनेगा हमारा क्या? शिशु रा, रा पूरा हो जाएगा, आ जुड़ जाएगा तो पी जुड़ जाएगा, शिशु रपि बन गया ना, शिशु रपि। तो यहां पर सब हमारी संधि कौन सी हो जाएगी? विसर्ग संधि। कौन सी संधि हो जाएगी बेटा? विसर्ग संधि। विसर्ग संधि में सूत्र लगा है विसर्जनीयस्य सह। कौन सा सूत्र लगा है? विसर्जनीयस्य सह, ये ठीक है। आगे देखें, चलिए आगे देखेंगे उसी क्रम में एक एक शब्द को बिल्कुल आराम से मैं पढ़ा रहा हूं, आप लोग भी ध्यान से सोचिएगा कि जितने भी शब्द हैं आपसे बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं। ठीक, इसके बाद अगला शब्द दिया हुआ है आपका अद्य प्लस एव, अद्य प्लस एव। ठीक, तो इसका आ ले लिया और इसका ए ले लिया, दोनों को मिलाया और आई बना दिया। लेकिन ये किस नियम के तहत बनाया है तो वो मैं आपको बता दूं, वृद्धि संधि के नियम के तहत। कौन सी संधि बेटा? वृद्धि संधि। वृद्धि संधि का नियम क्या कहता है? सूत्र है वृद्धि रादैच। कौन सा सूत्र है? वृद्धि रादैच, ये सूत्र है इसका वृद्धि रादैच। ठीक, तो इसमें कहता है कि पहले पद में छोटा आ या बड़ा आ हो और उसके बाद अगर ए या आई दो में से कोई भी हो तो आई बनता है। ठीक, फिर छोटा आ या बड़ा आ और उसके बाद अगर ओ या औ, दो में से कोई भी हो तो औ बनता है। क्या बनता है? औ बनता है। फिर इसके बाद छोटा आ या बड़ा आ, और उसके बाद अगर ऋषि और बड़ी ऋषि हो तो अर बनता है। क्या बनता है? अर बनता है। फिर इसके बाद छोटा आ या बड़ा आ, दो में से कोई भी हो तो इसमें, और इसके बाद लिरी हो तो क्या बनता है? अल बनता है। क्या बनता है? अल बनता है। बन गया। अब ये हमारा एक मिनट वृद्धि संधि है, यहाँ आर बनेगा। क्या बनेगा? आर बनेगा यहाँ, और लिरी इसमें होता नहीं है, ये गुण संधि का लिख दिया, ये आर, वृद्धि संधि इतनी होगी। अब यहाँ देखें, यहाँ आई बन गया। अब देखना यहाँ जब अद्य में से आ निकल गया तो द हम अद्या हमारा आधा हो गया, और दोनों वर्णों को मिलाकर के ये वर्ण बनाया है तो इसको बीच में लिख देंगे, और एव में से ई निकल गया तो वह बचेगा। इसकी मात्रा इस पर लगाएंगे तो ये इसकी दो मात्राएं इस पर लगेंगी, ये अद्ययी और वह जुड़ जाएगा तो अद्यैव। क्या बन गया? अद्यैव बन गया है कि नहीं बन गया? अब यहां पर संधि होगी हमारी कौन सी बेटा? वृद्धि संधि होगी, वृद्धिरादैच सूत्र इसमें लग जाएगा। आगे देखेंगे, अगला हमारा जो शब्द होगा वो दिया हुआ है इसमें प्रकृतिरियम। क्या दिया हुआ है? प्रकृति, प्रकृति, प्रकृति प्लस यम, प्रकृति प्लस यम। तो विसर्ग के स्थान पर फिर वही प्रोसेस रहेगी विसर्जनीय से सह की। क्या? विसर्जनीय शाह, विसर्जनीय से सह हो जाएगा। तो विसर्जनीय से सह से यहां सह हो जाएगा, प्रकृति र श बन गया, प्रकृति श प्लस यम यम। फिर यहां पर सस जुसो रू से रू हो जाएगा, जुसो रू से रू हो जाएगा, तो ये बनेगा हमारा प्रकृति रू। रू में से ऊ निकल जाएगा, क्या निकलेगा? उ। उपदेशे अजनुनासिक इत, उपदेशे अजनुनासिक नासिक इत, तो ऊ निकल जाएगा तो बनेगा प्रकृति र, और इयम हमारा अब इसमें जुड़ेगा। क्या जुड़ेगा? इयम। इयम का ई जुड़ेगा इसमें तो ये बनेगा प्रकृति रि यम, प्रकृति रियम। क्या बनेगा? प्रकृति रियम। तो इसमें संधि होगी हमारी कौन सी बेटा? विसर्ज, विसर्ग संधि, विसर्ग संधि बनेगा, विसर्ग संधि। फिर इसके बाद अब क्या होगा हमारा अगला जो हमारा होगा, अगला जो हमारा शब्द होगा वो होगा वृद्धिम उपैति। देखें, वृद्धिम प्लस उप धन एति, वृद्धिम प्लस उप धन एति, ये दिया हुआ है। तो पहले तो इसको जोड़ दो, तो इसको जोड़ देंगे तो व्यंजन संधि हो जाएगी इसमें, और ये बन जाएगा वृद्धि मुप प्लस एति। अब यहाँ लगेगा पा में से आ और एति का ए, आ के बाद ए आने पर आई बनता है किसमें? वृद्धि संधि में। किसमें बनता है बेटा? वृद्धि संधि में। और वृद्धि संधि में जब बनेगा तो आ के बाद छोटा आ या बड़ा आ के बाद अगर ए या आई दो में से कोई भी आता है तो आई बनता है। ये वृद्धि संधि का नियम है। ऐसे इसमें कहता है कि छोटा आ या बड़ा आ के बाद अगर ओ या औ दो में से कोई भी आ जाए तो क्या बनता है? औ बनता है। ये नियम है। तो अभी इसमें से देख लेंगे, इसमें दिया हुआ है वृद्धिम, वृद्धिम मुप, पा में से आ निकल गया है, प्लस यहाँ पर आई हमारा आ जाएगा और एति का ती रहेगा। ठीक, तो ऐति की दो मात्रा इस पर हम लगाएंगे तो ये हमारा कैसे बनेगा? वृद्धिम मुप मुपैति, वृद्धिम मुपैति, वृद्धिम मुपैति बन गया कि नहीं बन गया? वृद्धिम मुपैति। इस प्रकार से इसमें संधि हो जाएगी वृद्धि संधि, सूत्र इसमें लग जाएगा वृद्धिरादैच। क्या हो जाएगा? वृद्धिरादैच, वृद्धिरादैच सूत्र लग जाएगा, इसमें वृद्धि संधि हो जाएगी। ठीक, आगे देखेंगे, आगे हमारा अगला जो शब्द होगा वो अगला शब्द होगा हमारा छाएव। क्या लिखा है यही देख लेंगे, छाया प्लस एव बराबर छाएव। तो छाया में बड़ा आ है या में, और इसमें इव का ई है, दोनों को आ, बाहर निकाल लिया और आ के बाद ई आने पर ए बनता है, लेकिन कौन सी संधि में? गुण संधि में। कौन सी संधि में? गुण संधि में बनता है।
गुण संधि में गुण संधि का सूत्र कौन सा है? आद गुणा, आद गुणा और अदेंग गुणा, दो दो सूत्र होते हैं, ऐसा नहीं है मैं आप लोगों को बस एक ही सूत्र बता रहा हूं, अदेंग गुणा, ज्यादा नहीं उलझन में डाल रहा हूं, अदेंग गुणा। ठीक, इस प्रकार से। अब ये इसका नियम होता है, आ के बाद छोटा आ या बड़ा आ के बाद अगर छोटी ई या बड़ी ई दो में से कोई भी आ जाए तो क्या बनता है? ए बनता है। छोटा आ या बड़ा आ के बाद, छोटा आ या बड़ा आ के बाद छोटा ऊ या बड़ा ऊ, बड़ा ऊ, दो में से कोई भी आ जाए तो क्या बनता है? वो बनता है। ये गुण संधि है। तो यहाँ आ के बाद ई आ गई है, देखो आ के बाद ई आ गई है तो ए बन गया। अब ए बन गया है तो अब यहाँ लगेगा क्या? छाया। तो छाया में से बड़ा आ निकल चुका है तो छाया बचेगा और यहाँ पर ए की ए लिख जाएगा और एव में से ई निकल चुका है तो वह बचेगा। इसकी मात्रा एक इस पर लगा दो तो छाये, छाये बन गया और वह जोड़ देना सीधा सीधा तो छाएव, क्या बन गया? छाएव बन गया ना। तो कौन सी संधि होगी? गुण संधि होगी, आदगुणा सूत्र होगा और ये हमारा शब्द बन जाएगा छाएव। कौन सा? छाएव। देखें जरा, जो शब्द की जरूरत है वही शब्द बना है कि नहीं बना है। देखें ये वाला शब्द, ये वाला छाएव बन गया। चलें आगे हमारा क्या होगा अगला शब्द। ये संधियां यहां पूरी हो गई हैं। अब इसके बाद आ गया है प्रकृति प्रत्यय विग्रह, अर्थात इसमें से जो हमारे शब्द दिए हुए हैं इनमें से प्रकृति और प्रत्यय को क्या करना है? अलग अलग करना। प्रकृति प्रत्यय समझते हैं? प्रकृति का मतलब होता है मूल शब्द, मूल धातु। शब्द भी हो सकता है, ऐसा नहीं है कि जरूरी नहीं कि धातु बस होगी। जिससे वो शब्द बना हो, जिससे वो शब्द निर्माणाधीन हो, वही कहलाती है उसकी प्रकृति। और पीछे जुड़ने वाले जितने भी शब्द होंगे वो होंगे प्रत्यय। ध्यान रखना। तो यहां पर देखिए इनकी प्रकृति और प्रत्यय को अलग-अलग करना है। व्युत्पत्ति, इसीलिए इसका नाम रखा है व्युत्पत्ति, अर्थात इनकी उत्पत्ति कैसे हुई है। अब देखें प्रकृति और प्रत्यय में बात करें, अज्ञा शब्द सबसे पहले दिया हुआ है तो आ, आ लग जाने से यहां पर कौन सा शब्द बन गया है? मैंने आपको अभी शुरुआत में पढ़ाया जब अज्ञा आया था shabdaarth में, तो देखिए इसमें देखें ये जो अज्ञा है ना, अज्ञा, तो आ हमारा है वो न, उसका नई समास का बोधक है। किसका है? नई समास का बोधक है, इसमें नई समास होगा। जो जैसे बोले जो ज्ञान नहीं रखता है उसे कहते हैं मूर्ख, उसे नई समास कहते हैं, नई तत्पुरुष समास। तो ज्ञा ज्ञाने धातु है, तो इसमें प्रकृति होगी हमारी क्या? ज्ञा, और प्रत्यय होगा का। का में आशेष बचता है इसमें, बस सीधे सीधे। फिर इसके बाद दिया हुआ है विशेषज्ञ, तो विशेषम जानाति इति विशेषः, जो विशेष रूप से कुछ अलग से जानता होगा उसे कहते हैं हम विशेष। और इसमें ज्ञा धातु इसमें भी है, देखो क्योंकि इसमें भी पीछे ज्ञा लगा हुआ है तो इसमें भी ज्ञा धातु है और का प्रत्यय है, ठीक है ना। तो ये इसकी प्रकृति है, ये इसका प्रत्यय है, ये इसकी प्रकृति है, ये इसका प्रत्यय है। ये हमारे थोड़ा अतिरिक्त शब्द लगे हुए हैं, जैसे इसमें आ लगा है अज्ञा में, तो ये हमारा ये नई समास के लिए है। और विशेष शब्द है विशेषम जानाति इति विशेषा, जो विशेष रूप से कुछ अलग से जानता होगा उसे हम क्या कहते हैं? विशेष कहते हैं। फिर इसके बाद दिया हुआ है दुर्विदग्धा। दुर्विदिग्धा तो दुर हमारा उपसर्ग है। उपसर्गों की श्रेणी में Sanskrit में उपसर्गों की संख्या होती है बाईस, ठीक है। तो एक सूत्र में भी लिखे हुए प्रा प्रा आप सम अनु औ निस निस दुस दुर बी अंग नी अदि अपि सु उत अभि प्रति ये ते प्रादय, ऐसे तो बाईस उपसर्ग हैं, तो जिसमें हमारा दुर उपसर्ग भी होता है, फिर बी उपसर्ग भी होता है, प्रा प्रा अप सम अनु औ निस निस दुस दुर बी आंग, बी आ गया ना, तो बी भी है, दुर भी है, दुस दुर भी है, ठीक। तो ये दोनों हमारे उपसर्ग हो गए हैं और इसमें दह धातु है, क्या है? दह धातु है और कित प्रत्यय है, ठीक है। दह धातु है तो बी दग्धम बनता है ना, दग्धम, तो यहाँ पर विदग्धम, यहाँ कित प्रत्यय में हमारा ता शेष रहता है, इनमें आशेष रहता है और इसमें कित प्रत्यय में केवल ता शेष रहता है। बन जाएगा हमारा क्या? दुर्विदग्धम, दुर्विदग्धा। फिर इसके बाद अगला दिया हुआ है हमारा उन्नति, तो उत उपसर्ग है, इसमें नम धातु है, नम धातु है और उत उपसर्ग है, और एक तिन प्रत्यय में देखिए क्या शेष बचता है, काकी और ना की संज्ञा हो जाती है और ता हमारा शेष बचता है। और का की संज्ञा किससे होती है? इसमें होगी लसक्वत तद्धिते से, और ना की संज्ञा होगी हलंत्यम से, और तस्य लोपा आएगा, दोनों का लोप कर देगा, तो ये ई और ता दोनों हमारे यहाँ पर बच जाएंगे, का और ना लोप हो जाएगा। आगे बात दिया है इसमें फिर बन जाएगा उत, फिर यहाँ व्यंजन संधि लग जाएगी तो ता को ना हो जाएगा, उन्नतिम, तो यहाँ ना और ती जुड़ जाएगा, उन्नति ही बन जाएगा।
विहता, तो बी उपसर्ग लगा हुआ है, हन धातु है, विहता, ठीक है ना। हता इसमें बनेगा हंती हता हनंती, हंती हता हंती हता घिनंती, ऐसे रूप बनता है। तो हता बना है, जैसे रामायण बाणेन वा, रामायण वाल वाणेन हतो वाली, ऐसे आता है ना। तो यहाँ पर हन धातु मारने के अर्थ में होती है, तो हन धातु कित प्रत्यय में यहाँ ता शेष रहेगा, जैसे यहाँ रहता वैसे यहाँ, यहाँ ता रहेगा, हन धातु से सीधे हता बन जाएगा और भी जुड़ जाएगा तो बन जाएगा क्या, विहता। सत्ववताम, सत्ववताम में सत्व शब्द लगा हुआ है, मतुप प्रत्यय है, ठीक है ना। सत्ववताम, इसमें षष्ठी तत्पुरुष है। अब यहाँ पर देखना सत्ववत बनेगा, कैसे बनेगा वो ये थोड़ा सा देख लीजिए। मतुप प्रत्यय में मतुप प्रत्यय जो रहेगा और सत्व हमारा शब्द रहेगा, ये हमारा तद्धित प्रत्यय है। बाकी अभी तक जो जितने मिले हुए हैं, ये हमारा कृदंत प्रत्यय है, ये हमारा कृदंत प्रत्यय है, ये कृदंत है, ये कृदंत है, ये कृदंत है, लेकिन ये तद्धित प्रत्यय आ गया, ये तद्धित आ गया है। और ठीक यहाँ पर भी हमारा क्या है, घटने के लिए आ गया, तो ये भी हमारा क्या है, ये इन्हीं प्रत्यय है, ये भी हमारा आ गया है किसमें, तद्धित में। तो सत्ववताम बनना है तो यहाँ सत्ववत बन जाएगा, फिर सत्ववताम बन जाएगा। इसमें पा की संज्ञा हलंत्यम से ऊ की उपदेशी अजनुनासिक से दोनों का लोप हो जाएगा और मत बचेगा। क्या बचेगा, मत बचेगा। तो सत्व मत, फिर मत का हो जाएगा क्या बेटा, वत, वत हो जाएगा। तो यहाँ बनेगा हमारा क्या, सत्व सत्ववत। क्या बना, सत्ववत, सत्ववत बन गया। फिर ठीक, फिर यहाँ सत्ववान सत्ववती सत्ववत ऐसे बनता है, सत्ववत बन गया है। अब इसके रूप चल जाएंगे तो सत्ववताम बन जाएगा षष्ठी बहुवचन में। ठीक, देखो षष्ठी बहुवचन लगा है ना, तो षष्ठी बहुवचन में सत्ववताम बन जाएगा, तो इसी सत्ववताम का ऐसे बन जाएगा सत्वताम। ठीक, इस प्रकार से ये रूप बनते हैं, इनका रूप का निर्माण व्युत्पत्ति होती है। फिर इसके बाद दिया हुआ है क्षयणी क्रमेण, तो देखो क्षयणी में छह धातु छह शब्द रहेगा, इन्हीं प्रत्यय में ई शेष रहेगा और गीप में बड़ी ई ई रहेगी, गीप में बड़ी ई और इन्हीं में छोटी ई शेष रहेगी। ई का लोप हो जाएगा, ना का लोप हो जाएगा, छोटी ई शेष रहेगी, अंगा का लोप हो जाएगा, पा का लोप हो जाएगा और केवल ई शेष रहेगी और छह हमारा ज्यों का त्यों रहेगा। ये जुड़ेगा तो छई और, और नी इसकी जुड़ जाएगी तो नी, और देखें इसमें नी रहेगा ना हमारा, इनी जुड़ जाएगा इसमें, ये जुड़ गया है सीधा छ ई नी, छयनी हो गया। और अब यहाँ पर जो ई है, ये ई हमारा इसमें जुड़ जाएगा, दीर्घ संधि कर लेगा तो ई ई मिल करके बड़ी ई बनाएगा, तो छयनी, छयनी बन गया है। फिर नकार को अणाकार हो जाएगा, अटकुपवांग नुम मव्य वायोपी से अटके व्यवधान होने पर नकार का अणाकार हो जाता है। ठीक है बेटा, तो ये व्युत्पत्ति के आधार पर ये हमारी प्रकृति और प्रत्यय का चुनाव है। और इसमें अगला शब्द दिया हुआ है इसमें लघ्वी, लघ्वी में लघु शब्द है, गीप प्रत्यय है, स्त्रीवाची। ठीक, तो लघु हमारा शब्द है, क्या है, पहले यण संधि होगी, तो यण संधि में कैसे होगा, लघु प्लस गीप, लघु प्लस गीप हो गया। अब इसमें क्या है कि जो यहाँ उ है तो उ को हो जाएगा वाह, उ को क्या हो जाएगा, वाह हो जाएगा यण संधि, इको यणचि के आधार पर। किसके आधार पर, इको यणचि, यण संधि के आधार पर यहाँ पर हमारा हो जाएगा इको या और उ को वाह और ऋषि को रा और लिरी को ला, ऐसे होता है ना, ई को या, उ को वा, ऋषि को रा और लिरी को ला हो जाएगा। तो यहाँ पर भी उ को वाह हो जाएगा, उ को वाह हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा हमारा गीप। क्या बचा, गीप बचा यहाँ। अब जब हम इसको जोड़ेंगे तो ये हमारा बनेगा ला आधा घा वा और अंगाकार की संज्ञा पाकी संज्ञा, तो केवल ई रहेगा इसमें शेष, तो ये हमारा ई इसमें जुड़ जाएगा, तो बनेगा लघ्वी। क्या बन गया, लघ्वी, स्त्रीलिंगवाची हो जाएगा हमारा लघ्वी। निम्न छोटे, छोटी की बात कर रहे हैं, छोटी। ठीक, फिर इसके बाद दिया हुआ है गुरुवी। गुरुवी में भी हमारा क्या बना हुआ है, गुरु शब्द रहेगा, तो गुरु में रू है, गुरु में रू है तो रू को हो जाएगा वाह, वाह हो जाएगा, रा आधा हो जाएगा। गीप प्रत्यय में भी हमारा क्या है, देखें थोड़ा एक मिनट अच्छे से, अच्छे से देख ले थोड़ा। ये बना है रू प्लस ये दिया हुआ है गीप, गीप प्रत्यय दिया हुआ है। ठीक, फिर इसमें गीप प्रत्यय में हमारी क्या हो जाएगी, अंगाकार की संज्ञा और पाकित संज्ञा, तो केवल ई शेष रहेगा। फिर यहाँ पर यण संधि लग जाएगी हमारी, क्या लगेगी, यण संधि, ई को या, उ को वा और ऋषि को रा। ठीक, ये अभी हम मैंने बताया है ना अभी अभी, और लिरी को ला, ये यण संधि के आधार पर होता है। तो यहाँ पर भी देखिए गु रा और उ है ना इसमें, तो उ को बाहर निकाल लिया, फिर यहाँ बनेगा हमारा गु रा और उ के स्थान पर हो जाएगा वाह, हो जाएगा वाह। फिर इसके बाद ई, अब इसको जब जोड़ेंगे तो ये बनेगा हमारा गु और ई जुड़ जाएगी वा में, तो ये बड़ी ई की मात्रा और रा जो था वो रा ऐसे आ जाएगा तो बन जाएगा गुरवी। क्या बन गया? गुरवी। और इसमें यण संधि भी हो जाएगी गुरवी में। ठीक, गुरवी का मतलब होता है दीर्घ, बढ़ा, बड़ा। ठीक, और फिर इसके बाद दिया हुआ है भिन्ना। भिन्ना में देखें तो भिद धातु है, कित प्रत्यय है, टाप प्रत्यय है। ठीक, तो यहां पर देखें पहले तो टाप प्रत्यय में पाकित संज्ञा होगी हलंत्यम से, टाकित संज्ञा होगी चुटू से, और टा में बड़ा आ शेष रहेगा इसमें। फिर इसके बाद कित प्रत्यय में ककार की संज्ञा हो जाएगी लसक्व तद्धिते से, और यहाँ ता शेष रहेगा। क्या रहेगा? ता शेष रहेगा। अब जैसे यहाँ पर दिया हुआ है इन्होंने भेद धातु, क्या दिया हुआ है? भेद धातु। भेद धातु में अब लगेगा यहाँ कौन सी संधि? सबसे पहले चर्त संधि होगी तो ता आ जाएगा, फिर लगेगा इसमें मुँह अनुस्वार, तो ये हमारा क्या करेगा, ये वो मुँह अनुस्वार अनुनासिक, अनुनासिक संधि, यरु अनुनासिक अनुनासिको हुआ, तो यहाँ अनुनासिक संधि होगी। और ता था दा धा ना, ता वर्ग का पंचम अक्षर क्या है जरा बताएं? ता था दा धा ना, है ना, तो ता वर्ग का पंचम अक्षर हो जाएगा हमारा यहाँ ना। लेकिन कैसे होगा? पहले होगा भित चर्त संधि, अपने ही वर्ग की पहले वर्ग में परिवर्तन करेंगे और फिर इसके बाद हम करेंगे इसको किसमें? ना में, तो इसमें फिर होगी अनुनासिक संधि, तो यहाँ ना हो जाएगा। फिर इस यहाँ ता दिया हुआ है तो यहाँ तकार का भी अनुनासिक संधि में परिवर्तन करेंगे तो ता का पंचम अक्षर होगा ना। फिर इसके बाद आ दिया हुआ है स्त्रीवाची हमारा प्रत्यय। अब इसको जोड़ेंगे तो ये बनेगा हमारा भिन्न। क्या बनेगा? भिन्न। दोनों ना आधे रहेंगे, लेकिन आ आएगा तो इसमें जुड़ जाएगा, पूरा हो जाएगा और बन जाएगा भिन्न। तो इसमें जो ये टा है ना, ये ये हमारा स्त्री प्रत्यय है, ये भी हमारा स्त्री प्रत्यय, ये भी हमारा स्त्री प्रत्यय। स्त्री प्रत्यय कितने होते हैं? टाप, डाप, चाप, गीप, गीस, गीन, ऊंग, ती। ये हमारे आठ प्रत्यय होते हैं स्त्री प्रत्यय, ठीक है ना, जो पुल्लिंगवाची शब्दों को क्या करते हैं, स्त्रीलिंग बनाने में मदद करते हैं। किसको? पुल्लिंगवाची। जैसे बात करते हैं कि ये लिखा हुआ है शिव, शिव लिखा है और इसमें टाप प्रत्यय जोड़ोगे तो ये बन जाएगा शिवा। क्या बनेगा? शिवा। तो इसका मतलब होता है शिव और इसका मतलब होता है पार्वती। ऐसे बनते हैं हमारे पुल्लिंग से स्त्रीवाची शब्द, ठीक। जैसे पुष्प, पुष्प, और इसी में जुड़ जाएगा टाप प्रत्यय तो बन जाएगा पुष्पा। टाप प्रत्यय में बेटा क्या शेष रहता है बताना जरा, अभी मैंने बताया ना टाप में क्या रहता है, आ। इसमें क्या होता है कि पा की संज्ञा होती है हलंत्यम से, ठीक है, हलंत्यम से, और टा की संज्ञा होती है चुटू से। किससे होती है? चुटू से। चावर्ग और टावर्गी की संज्ञा करता है चुटू, और जितने भी हलंत वर्ण होते हैं जिनके अंत में ये हलंत लगी होती है, ये देखो नीचे ये हलंत लगी है ना, तो ये हलंत, हलंत वर्णों की संज्ञा करता है हलंत्यम, और जिनकी संज्ञा होती है उसका होता है लोप, और लोप करने वाला सूत्र है केवल एक तस्य लोपा, और तस्य लोपा उसका क्या कर देता है, लोप कर देता है, जिससे इनका हो जाता है लोप, और जो स्वर होता है वो स्वर हमारा शेष बचता है। तो इसमें भी हमारा टाप में क्या बचा, आ बच गया, टाप में आ बचा। और स्त्री प्रत्यय हमारे पांच हो, जो आठ होते हैं, ये आठ हमारे पहले कृदंत जो प्रत्यय हमारे होते हैं वो होते हैं दो प्रकार के, एक कृदंत और तद्धित। ठीक, कृदंत और तद्धित। कृदंत का मतलब जो धातुओं में जुड़ता है, जो क्रियाओं में जुड़ता है उसे कृदंत कहते हैं, और जो तद्धित प्रत्यय होता है वो संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण आदि शब्दों में पीछे जुड़ता है, उसे हम तद्धित प्रत्यय कहते हैं। फिर इसके बाद एक प्रत्यय और आया कि पुल्लिंगवाची शब्दों को स्त्रीलिंग बनाने के लिए क्या किया जाए, तो स्त्री प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है, उसमें आठ प्रत्ययों को ही रखा गया है। ठीक है बेटा, यहां तक आप लोगों को ये आपकी व्युत्पत्ति समझ में आई। व्युत्पत्ति मतलब प्रकृति और प्रत्यय को अलग-अलग करना था, इसमें और कोई ज्यादा बात नहीं थी। और इसको ज़्यादा मैंने इसमें समय इसलिए नहीं ज़्यादा आपको इसमें अंदर तक इसलिए नहीं गया कि क्योंकि सीधे सीधे आपको समझाने से जल्दी समझ में आ जाएंगे कि सीधा ये हमारा ये जितने देखो ये हमारा है जितना ये तद्धित, ये हमारा क्या है शब्द शब्दों में जुड़ रहे हैं, पुल्लिंगवाची शब्दों में स्त्रीलिंग बना रहे हैं। ठीक, अब पहले ये शब्द जुड़ेगा तो ये हमारा कृदंत प्रत्यय है, फिर इसके बाद जब ये शब्द बन जाएगा, पूरी धातु बन जाएगी, फिर इसके बाद ये हमारा प्रत्यय जुड़ेगा बाद में, तो पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाएगा, फिर बाद में जुड़ेगा, ध्यान रखिएगा इस बात का। जैसे गुरु में पहले यण संधि लगी तो गुर्व बन गया, फिर बाद में ये प्रत्यय जुड़ा तो गुरवी बन गया। उसी प्रकार से लघु, लघु में पहले यण संधि तो लघु बन गया, फिर गीप का ई जुड़ गया। इसमें भी अंगाकार की संज्ञा, इसमें भी अंगाकार की, इसमें हलंत्यम से पाकी पाकी, और इसमें ई शेष रहा, इसमें ई शेष रहा। तो इस प्रकार से ये प्रत्यय हमारे चलते हैं। ठीक, आगे देखें, ये हमारी क्लास रहेगी यहीं तक। बहुत जल्द हम और आगे की क्लास लेकर के आएंगे, लेकिन आप लोगों को परेशान नहीं होना है, बढ़िया आराम से पढ़ते रहिएगा, क्योंकि Magnet Brains परिवार भारत का एक नंबर वन ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आप लोगों को देता है hundred percent free of cost. पूरी जितना भी अध्ययन अध्यापन होता है सब कुछ निःशुल्क आप लोगों की सेवा में है। और आप लोग भी जानते हैं कि आप कहीं भी यत्र तत्र सर्वत्र कहीं पर भी बैठे हों, तो चाहे आप किसी भी माध्यम के हों, बिल्कुल भी चिंता करने की बात नहीं है। आप तो बस कंप्यूटर पर या अपने लैपटॉप पर, अपने आप चाहे मोबाइल पर, कहीं पर भी आप तो यूट्यूब पर जाएं और डालें Magnet Brains, तो आपको मिलेगा दो चैनल, एक Magnet Brains हमारा हेड ऑफिस और दूसरा मिलेगा हमारा Magnet Brains Hindi medium. तो दोनों पर आप लोगों को भरपूर आपको अध्ययन और अध्यापन की सामग्री पड़ी हुई है, हाई क्वालिटी एजुकेशन और योग्य शिक्षकों के द्वारा। ठीक है, चाहे आप किसी भी माध्यम के हो, सीबीएसई हिंदी मीडियम हो, सीबीएसई इंग्लिश मीडियम हो, यूपी बोर्ड हो, bihar board हो, एमपी बोर्ड हो, कहीं से भी आप हो, बस आपको तो टाइप करना है Magnet Brains को याद करिए, बस आप Magnet Brains आपके लिए हमेशा तत्पर रहेगा। आप लोग भी अगर आपको नोट्स की आवश्यकता है तो आप नीचे लिंक पर डिस्क्रिप्शन पर जाएं और ई नोट्स और ई बुक्स के माध्यम से यहाँ से नोट्स भी प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो आप लोग लाइक शेयर कमेंट के साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि बेल आइकन दबाने से आपको मिलेगी नए वीडियो की अपडेट। यहाँ पर देखिए अभी बहुत सारी परीक्षाएं आती हैं, आपके हाफ ईयरली एग्ज़ाम भी आते हैं और ईयरली एग्ज़ाम भी आते हैं, तो सारी चीज़ें, सारों सारी चीज़ों की अपडेट आपको अगर चाहिए तो बेल आइकन को दबाएं और सब्सक्राइब जरूर चैनल को करें, लाइक भी करते जाएं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।